Hi everyone, welcome back to another video. इस वीडियो में हम जो है ना mui के SpeedDial component के रिलेटेड डिस्कस करेंगे। बेसिकली SpeedDial component जो है ये हमारे पास एक एक्शन बटन है, फ्लोटिंग एक्शन बटन है, जिससे जो है ना हम इसके रिलेटेड थ्री टू सिक्स जो है ना हम एक्शन बटन को शो अप करवा सकते हैं in the form of speed dial. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसकी एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देखते हैं और इसको समझते हैं कि हम किस तरह जो है ना क्रिएट कर सकते हैं इसको। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं जाऊँगा, एक न्यू फाइल क्रिएट कर लूँगा, mui speed dial dot J S X। अब जो है ना यहाँ पे मैं एक अपना जो है ना फंक्शनल कंपोनेंट क्रिएट कर लूँगा। उसके लिए मैं यहाँ पे राइट करूँगा R A F C, enter press करूँगा और यहाँ पे जो है ना मैं एक कंपोनेंट क्रिएट करके दे देगा। नेक्स्ट हम जो है ना यहाँ पे राइट कर लेंगे हेलो, और उसके बाद जो है ना हम आ जाएंगे ऐप डॉट जे एस फाइल के अंदर और यहाँ पे जो है ना सबसे पहले हम इंपोर्ट कर लेंगे अपने कंपोनेंट को जो हमने क्रिएट किया है। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा import M U I speed dial, enter press करूँगा तो ये जो हमारे पास जो कंपोनेंट है वो इंपोर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम जो है ना इसको यहाँ पे हम यूज़ कर लेंगे, जो हमने लास्ट यूज़ किया था इसको मैं कमेंट करता हूँ और यहाँ पे राइट करता हूँ M U I and speed dial. इसको मैं यहाँ से क्लोज़ करता हूँ, सेव करता हूँ, ब्राउज़र के ऊपर जाते हैं, रिलोड करता हूँ तो यहाँ पे देखो हमारे पास जो है हेलो राइट होकर आ चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे हम जो है ना एक SpeedDial component जो है ना एक्शन बटन को क्रिएट करेंगे। तो मैं वी एस कोड के अंदर जाऊंगा और एम यू आई ड्राइवर जो डॉट जे एस की फाइल है इसको मैं क्लोज़ करूंगा और M U I speed dial के अंदर यहाँ पे चले जाऊंगा। ठीक है, यहाँ पे जो है ना हमें इंपोर्ट करने पड़ेगा एक कंपोनेंट। यहाँ पे मैं इंपोर्ट करता हूँ speed dial from M U I material से। नेक्स्ट इसको हम यूज़ कर लेंगे। यहाँ से हेलो को भी मैं अब रिमूव कर देता हूँ और डिव की जगह यहाँ पे हम यूज़ करेंगे SpeedDial component को। अब नेक्स्ट जो है ना इसके अंदर हम एरिया लेबल की जो है ना प्रॉप्स डालेंगे, एरिया लेबल, और इसके अंदर जो हम दे देते हैं नेविगेशन SpeedDial. ठीक है, उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम जो है ना एस एक्स प्रॉप्स यूज़ करेंगे और उसमें हम अपनी कस्टम स्टाइल जो है ना वो राइट करेंगे। तो मैं सेव करता हूँ और इसको ब्राउज़र के ऊपर आपको दिखाता हूँ कि हमें कौन सी आउटपुट यहाँ पे मिल रही है। तो यहाँ पे देखो हमें जो है ना ये एक बटन यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, अब इस बटन को हम जो है ना यहाँ पे लेके आएंगे, यानी कि बॉटम राइट में। आप इसको की पोजीशन जो है ना लेफ्ट पे भी रख सकते हो, टॉप कहाँ आपको जो है ना अच्छा लगे वहाँ पे पोजीशन इसकी आप सेट कर सकते हो। ठीक है, तो अब हम जो है ना इसको राइट साइड पे बॉटम कॉर्नर में जो है ना सेट करेंगे। तो यहाँ पे वी एस कोड में जाऊँगा, मैं यहाँ पे एज एक्स प्रॉप्स यूज़ करूँगा और इसमें मैं जो है ना कस्टम सी एस एस जो है हमारे पास होती है उसको राइट करूँगा। इसकी मैं पोजीशन जो है ना एब्सोल्यूट कर दूँगा सॉरी एब्सोल्यूट नेक्स्ट जो है ना इसका जो बॉटम होगा वो यहाँ पे हमारे पास सिक्सटीन पिक्सल होगा। एंड देन हमारे पास राइट जो है वो होगा सिक्सटीन पिक्सल। सेव करता हूँ, ब्राउज़र के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे देखो हमारे पास जो है ना यहाँ पे बटन शो हो रहा है, ठीक है। इसको आप जो है ना थोड़ा सा हम टॉप पे कर देते हैं, तो टॉप पे के लिए यहाँ से जो है ना राइट से भी मैं थोड़ा सा दे देता हूँ, इसको पोजीशन इसकी सेट कर देता हूँ और उसके बाद जो है ना बॉटम से जो है ना मैं इसको कर देता हूँ फिफ्टी। आई होप अब जो है ना बेहतर होगा। तो यहाँ पे देखो अब हमारे पास जो है ना बटन यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे जो है ना जो आपको बटन दिख रहा है इसके अंदर जो है ना आप आइकन को भी यूज़ कर सकते हैं। तो उस आइकन को लगाने के लिए जो है ना सबसे पहले हम आइकन को इंपोर्ट करेंगे। तो हम अगेन जाएंगे वी एस कोड के अंदर और टॉप पे जो है ना यहाँ पे हम आइकन को इंपोर्ट कर लेंगे। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे कौन सी चीज़ आती है, component SpeedDial आइकन नाम से हमारे पास जो है ना एक कंपोनेंट आता है, इसको हम यहाँ पे टॉप पे इंपोर्ट करेंगे। एंड उसके बाद यहाँ पे जो है ना SpeedDial के अंदर यहाँ पे एक प्रॉप्स हम पास करेंगे आइकन नाम से, और इस प्रॉप्स के अंदर जो है ना हम अपनी वैल्यू दे देंगे, यानी कि जो हमने ये कंपोनेंट यहाँ पे इंपोर्ट किया है इस कंपोनेंट को यहाँ पे राइट कर देंगे। तो इस यहाँ पे मैं राइट करता हूँ स्पीड एंड डायल आइकन, इसको यहाँ पे मैं क्लोज भी कर देता हूँ एंड सेव करता हूँ। ब्राउज़र के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे देखो अब हमारे पास जो है ना आइकन भी आ चुका है। तो इस तरह जो है ना आप आइकन भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो। अब हम इसके अंदर जो है ना कुछ और फंक्शन यानी कि बटन ऐड करना चाहते हैं, यानी कि हम जैसे इसके ऊपर होवर करें तो हमारे पास जो है ना कुछ यहाँ पे बटन शो हो जाए, ठीक है। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम अगेन जाएंगे वी एस कोड के अंदर और सबसे पहले जो है ना हम यहाँ पे SpeedDial एक्शन नाम से एक कंपोनेंट को इंपोर्ट करेंगे। तो हम क्या लेते हैं, यहाँ पे मैं राइट करूँगा SpeedDial एक्शन एंड इसको जो है ना अब हम SpeedDial component के अंदर यहाँ पे यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा SpeedDial एक्शन एंड उसके बाद जो है ना इसके अंदर जो है ना अब हम आइकन एक दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जो है ना इसके अंदर आइकन प्रॉप्स यहाँ पे राइट करूँगा और आइकन प्रॉप्स में हम जो है ना कोई भी आइकन यहाँ पे पास कर देंगे। तो उसके लिए हमें जो है ना तीन आइकन हम यहाँ पे जो है ना ले लेते हैं। तो सबसे पहले हम जो है ना तीन एक आइकन को जो है ना इंपोर्ट कर लेते हैं। तो मैं अगेन जाऊँगा अपने ब्राउज़र के ऊपर, जहाँ पे जो है ना एरर हमें इस वजह से आ रहा है जहाँ पे हमने आइकन जो है ना पास करने हैं, तो उन आइकन को हम जो है ना सबसे पहले एम यू आई से इंपोर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा वेबसाइट के ऊपर, M U I icon enter press करूँगा और मटीरियल आइकन के ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पे जो है ना हमें तीन आइकन चाहिए, तो मैं जो है ना तीन आइकन को इंपोर्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले हमें चाहिए कॉपी ऑल आइकन, तो यहाँ पे मैं जो है ना सर्च कर लूँगा कॉपी ऑल आइकन, यहाँ पे इसको जो है ना मैं सेलेक्ट करूँगा, क्लिक कॉपी हो जाएगा। वी एस कोड में जाएंगे और यहाँ पे जो है ना टॉप पे इसको मैं इंपोर्ट कर लूँगा, सेव करता हूँ और यहाँ पे जो है कॉपी ऑल को यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जो है ना एज अ कंपोनेंट पास कर देता हूँ, ठीक है, सेव कर लूँगा। अगेन हम जाएंगे ब्राउज़र के ऊपर। अब हम जाते हैं अपनी रिएक्ट ऐप के अंदर और यहाँ पे देखो जैसे मैं होवर करता हूँ तो यहाँ पे हमारे पास एक जो है ना एक्शन बटन हमारे पास आ चुका है, ठीक है, कॉपी का। तो आप इस तरह जो है ना इसके अंदर जो है ना एक्शन बटन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद हम एक और कर लेते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पे जो है ना सबसे पहले आइकन चाहिए हुआ, तो यहाँ पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे जो है ना अब मैं आइकन सर्च कर लेता हूँ, प्रिंट आइकन, प्रिंट आइकन। तो यहाँ पे जो है ना मैं किसी भी प्रिंटर का आइकन यूज़ कर लेता हूँ, कॉपी करूँगा इसको और अगेन जाएंगे वी एस कोड के अंदर, टॉप पे जहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूँगा और इससे जो है ना मैं कॉपी कर लूँगा एंड इसको भी मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ, ठीक है। हमारे पास जो Speeddial एक्शन है इसको मैं यहाँ पे डुप्लीकेट डुप्लीकेट किया है और हमारे पास प्रिंट आइकन वाला जो ना था कंपोनेंट इसको यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा कुछ इस तरह और सेव करूँगा। अगेन जाएंगे ब्राउज़र के ऊपर, अगेन जाएंगे अपनी रिएक्ट ऐप के अंदर और जैसे मैं होवर करूँगा तो यहाँ पे देखो अब हमारे पास जो है ना प्रिंट का आइकन भी आ चुका है, ठीक है। तो इस तरह जो है ना आप मल्टीपल एक्शन जो है ना यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब जो है ना इसके अंदर जो है ना हमारे पास कुछ प्रॉप्स आ जाती है तो वो देख लेते हैं। मैं अगेन जाऊँगा वी एस कोड के अंदर और हमारे पास Speeddial एक्शन के अंदर कुछ प्रॉप्स आते हैं, ठीक है। तो वो हमारे पास कौन सी होती है, यहाँ पे देखो अब जैसे मैं इसके ऊपर होवर करता हूँ और हमारे पास ये प्रिंट हो रहा है, ठीक है, यानी कि कॉपी ऑल पेज का यहाँ पे आइकन है। अब मैं चाहता हूँ कि इसके साथ जो है ना यूज़र को डिस्प्ले हो कि ये जो है ना बटन जो हमारे पास कॉपी का बटन है, यानी कि टूल टिप के में जो है ना कुछ डिस्प्ले हो। तो उसके लिए मैं जाऊँगा वी एस कोड के अंदर और इसमें जो है ना हमारे पास एक यहाँ पे आती है प्रॉप्स, तो वो हम यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे जो है ना Speeddial एक्शन के अंदर हमारे पास प्रॉप्स आती है, यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा प्रॉप्स प्रॉप्स को और यहाँ पे राइट करूँगा tool tip sorry tool tip title, ठीक है। अब टूल टिप टाइटल में जो है ना हम कोई कुछ भी राइट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो है ना फर्स्ट किस लिए है, कॉपी के लिए, तो मैं यहाँ पे राइट करता हूँ कॉपी, सेव करता हूँ एंड अगेन जाते हैं ब्राउज़र के ऊपर और यहाँ पे मैं जो है ना होवर करता हूँ एंड अगेन जाते हैं कॉपी के ऊपर। तो यहाँ पे देखो अब हमारे पास छोटा सा जो है ना टूल टिप सा एक आ चुका है, ठीक है, यानी कि एक कंटेनर सा आ चुका है जिसमें हमारे पास राइट होके आना है कॉपी। तो इस तरह जो है ना आप राइट कर सकते हो। और अगर आप प्रिंट के अंदर लगाना चाहते हो तो प्रिंट के अंदर भी आप सेम इसी तरह राइट करोगे। इस टूल टिप को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जो है ना इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे जो है ना इसका टेक्स्ट मैं चेंज कर देता हूँ, प्रिंट सेव करता हूँ।
ब्राउज़र के ऊपर जाते हैं, होवर करता हूँ, आप प्रिंटर के ऊपर देखो हमारे पास जो है ना प्रिंट का एक टूल टिप आ चुका है, ठीक है। तो इस तरह जो है ना आप इसके ऊपर टूल टिप्स भी अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद जो है ना अगर आप चाहते हो कि ये टूल टिप्स जो है हमारे पास ओपन रहे, ठीक है, यानी कि अगर मैं यहाँ पे होवर कर रहा हूँ तो इस कॉपी वाले के साथ हमारे पास जो है ना ऑटोमेटिकली शो हो जाए कि ये कॉपी का है, ठीक है, तो वो भी आप कर सकते हो। तो आप अगेन वी एस कोड में हम जाएंगे और यहाँ पे जो है ना हमारे पास एक प्रॉप्स आती है टूल टिप ओपन नाम से, ठीक है, टूल टिप ओपन, ठीक है। अब मैं इसको सेव करता हूँ। अब हमने जो है ना फर्स्ट में टूल टिप ओपन लगाई है, इसको मैंने सेव किया है। अगेन ब्राउजर के ऊपर जाते हैं, जैसे मैं होवर करता हूँ तो यहाँ पे देखो इसके साथ जो है ना हमारे पास कॉपी जो है ना ऑलरेडी लिखी के आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे चेक करो तो टॉप वाले में देखो हमारे पास राइट होके नहीं आ रहा। तो इस तरह जो है ना आप अगर टूल टिप ओपन प्रॉप्स यहाँ पे यूज़ करते हो तो उसका मतलब जो होगा कि आपके साथ पास जो है ना आइकन के साथ एक टूल टिप जो है ना राइट होके आएगा, ठीक है, अगर आप उसके ऊपर होवर करो या ना करो, ठीक है। उसके बाद जो है ना अगर आप प्रिंटर के ऊपर लगाना चाहते हो तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से जो है ना इसको मैं कॉपी करता हूँ और इसके अंदर जो है ना पेस्ट कर देता हूँ। तो इसमें भी आप जो है ना हमारे पास राइट होके आ जाए आ जाएगा, देखो राइट होके आ रहा है और उसके बाद जो है ना कॉपी भी राइट होके आ रहा है। तो इस तरह जो है ना आप इसमें ऑलवेज ओपन भी रख सकते हो टूल टिप को। अब नेक्स्ट क्या है कि यहाँ पे चेक करो आप बटन के ऊपर जो है ना हम होवर कर रहे हैं, ठीक है, SpeedDial के ऊपर। तो इसमें जो है ना आइकन हमारे पास जो है ना वही आ रहा है लेकिन रोटेट हो रहा है। तो अगर हम चाहते हैं कि इसका आइकन जो है ना उसको भी हम चेंज करें तो वो भी हम कर सकते हैं। तो उसके लिए जो है ना सबसे पहले हमें आइकन इंपोर्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं एम यू आई के अंदर जाऊँगा और यहाँ से मैं जो है ना एक आइकन इंपोर्ट कर लूँगा। सॉरी, यहाँ पे क्लिक है हमारे पास जो है ना डिसेबल हो चुका है, मैं इसको रिलोड कर लेता हूँ। यहाँ पे जो है ना मैं आइकन इंपोर्ट करूँगा, डेट आइकन। तो यहाँ पे जो है ना इस जो है ना आइकन को मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से कॉपी इसको करता हूँ और वी एस कोड में जाके यहाँ पे इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद जो है ना अब हम कहाँ पे जाएंगे, जो हमारे पास SpeedDial है इस component के अंदर जो हमारे पास आइकन हमने प्रॉप्स डाली थी, यहाँ पे जो है ना अब हम आइकन का यूज़ करेंगे। तो इस आइकन के अंदर जो है ना हमें राइट करना होगा, जो हमारे पास SpeedDial आइकन आ रहा है। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा ओपन आइकन, ठीक है। इस ओपन आइकन के अंदर जो है ना हम अपना आइकन जो है यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, जो हमारे पास एडिट आइकन आ रहा है। इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जो है ना इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। अब सेव करता हूँ। अब हम जाते हैं अगेन ब्राउज़र के ऊपर और अपनी रिएक्ट ऐप के अंदर जाते हैं और जैसे मैं इसके ऊपर होवर करूँगा तो यहाँ पे आप चेक करना, मैंने होवर कर किया है इसके ऊपर और इसका जो है ना आइकन अब चेंज हो चुका है एडिट आइकन के ऊपर, ठीक है। हमारे पास एक यहाँ पे जो है ना पेंसिल का जो है ना निशान आ चुका है। तो इस तरह जो है ना आप इसका आइकन भी चेंज कर सकते हो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो I hope आपको जो है ना इस वीडियो की समझ आ चुकी होगी। तो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
If you find this video helpful, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. You can also follow me on Instagram, Linkedin, and Patreon for more tips and tricks. Link in description.